प्राप का स्वागत है प्यारे बत्चों हमारा टोपिक है बहुत इंट्रेस्टिंग एक वुजन से मैं तो कौन सा रोग है पहला तो बेल्कुल यह श्वानन द्वारा होता है क्योंफसा जिवानन द्वारा होता है इस तरह से किस्वन पुछा आता है ठीक है तो एक तो यह किसन पुछा आता है एक यह पूछा आता है कि को इस रोग में सरी का को सा अंग-प्रभावित होता है एक किसन होता है कि यह किसल होता है यह कई विशानों के द्वारा होता है विशानों का नाम भी पुछ ले तोड़ा दिपली पुछ psychopath न Athlete पूछ लेता है कि विशाणों का नाम क्या है ठीक है तो आपको यह ध्यान होना चाहिए कि यह है विशाणों द्वारा होने वाला रोग है यह बैक्टरिया द्वारा होने वाला रोग है और यह अमारा हम देखेंगे पहले नंबर पर है परजीवी प्रोटो जोवा मतलब परजीवी को क्या है प्रोटो जोवा द्वारा होने वाले रोगों के बारे में हमें देखना है ठीक है तो आप देखोगे पहला point हम देखे परजीवी द्वारा होने वाले रोगों में देखो गया आप परजीवी द्वारा होने वाले रोगों में परजीवी क्या होते हैं हमारे काम पाया, काम पाया, मतलब इसको मैंने ऐसे लिख दिया, वैसे तो ऐसे भी लिख सकते हैं, सोनना पे काम पाया, ठीक है, तो यह इसकी सो ट्रिक है, सोनना पे काम पाया, ठीक है, तो हम देखते हैं, सोनना पे काम पाया में पहले नमबर बर हमारा सोनना, सोनना मींस क्या है, स सोनने की विमारी ठीक है और यह किसे होता है पैरवत्चों यह परजीवी से होता है सोनने की विमारी किसे होती है परजीवी से होती है और परजीवी से होती है तो यह पूछ लिया आता है इससे सरीर का कौन सा अंग परभावीत होता है तो कौन परभावीत होता है मस्तिक्स प और यह पूछले कि किस परजीवी से होता है और यह B जैसे आपने बिल्कु नाम सुना होगा. इस अपने बिलकुत कॉमन नाम सुना वढ mechanics जी भी है न प्लाज्मोडीम का नाम चुना हुआ ओर इस्षी तरह से इसका वहाँ कोन है तो इसका वहाँ है, is CC मक्ही कौन शी है CC मक्ही तो CC मक्ही है इसका वहाग है ठीक है CC वीसे इसको PTC ऐसे बोलते हैं कि अजय तीने इसको सोट परम में टीने इसको बोल दे इसके बोल दे देए तक है तो हम देखते हैं सोनने की बिमारी है वो किस्जी होती है यह पर जिवी है कौन सा प्रिपे नोमा प्रजीवी और इसका वहा कौन है वहाक है शीशी मक्ही है वहा कौन है शीशी मक्ही है तो ये आपको ध्यान रखना है प्यारे बच्छो ठीक है तो आपको ये भी ध्यान होना चाहिए ये भी ध्यान होना चाहिए कि हम देखते हैं ये क्या है वहाक ह है यह क्या है प्रजीवी क्या है आग और यह क्या है यह प्रभावी तंग है यह प्रभावी R Hybrid है तो आपको पता जल गया कि सोनदा में स्टैसोंने की भीबारी और हुए और कि अंकोन से की शुवी और है प्रोटो जोवा ठीक है और मतली है तुकल और हम पिर उसके बाद में हम बात करते हैं देख आगे है फेटीश पेटीश में पेटीश में सरीर का पेटीश रोगं है जो पेटीश है इससे सरीर का कों sa प्रभावित होता है प्रभावित पिकम क कहीं लोग yield मुझे 25 हो गई है कहा कि 10 लग गए क्या हाँ 10 लग गए तो इससे इंटेस्टाइन प्रभावित होगी कौन प्रभावित होगी इंटेस्टाइन प्रभावित होगी तो आपको यह ध्यान अखड़ा है प्यारे बच्छों कौन प्रभावित होती है इंटेस्टाइन प्रभाव पर तो हर नहीं है तो उसमें आत में डालता है और इसकी वज़े से दस लगते हैं तो यह है पेचीश फिर उसके बाद में अगला कामीं स्कालाह जार क्या है काला जार अजार भी बोल देते हैं काला जार इंगलिस में ब्लेक अजार ऐसे बोल देते हैं काला जार वह ऐसे बोल देते हैं जार ठीक है काला जार काला जार अस्ती मज़ा जो बोन मेरो है वो प्रभावित होती है इसे कौन प्रभावित होता है बोन मेरो ठीक है बहुत ही प है रो ठीक है अस्ति मजाएक है और गन है अंग है वह प्रभावित होगा पर जीवी कौन सा उता है पर जीवी भी जितनी बार भी पेपर में आहाई इसका बस यह पर जीवी पूरा नाम नहीं पुछा या वैसे तो पूरा नाम लिस्मेनिया डोनावानी क्या है लिस्मेनिया डोना मानी क्या है लिसमेनिया डोना मानी ठीक है लिसमेनिया डोना मानी है बस एसे याद करना है डोना वानी ठीक है डोना वानी ठीक है और इससे वहाख कोन होगा वहाख लेके कोन आता है वहाख होता है इसका एक बालू मक्खी वहाख कौन है बालू मक्खी है ठीक है बालू लेंक स्कावार मैं मैं से क्या है मल ही से क्या है मलेरिया ओर हम देखते हैं मलेरियर में प्रभाव właści कोन सा होगा मतल प्रब्छा मैनों के अंदर फिश्ई पर अुब फड़ता है में जो पर्जीवी यह और जिससे झुट वह ऩो बोलते हैं वह बोलते हैं नाम है प्लिया क्या नाम है प्रजीवी को था हुग प्रजीवी सभी को ग्यात है कौनसा प्लास्मोडियम कौन सा है प्लास्मोडियम लेकर कौन आएगा मादा मादा एनफिलीज मच्छर लेकर आएगा नर नहीं लेकर आएगा नर मच्छर है वह है रक्त नहीं चूशते हैं मादा ही रक्त चूशते हैं मादा एनफिलीज मच्छर ठीक है मादा एनफिलीज मच्छर नर मच्छर बोजन एक बार ऐसे पूछा गय रख्ट से ठीक है तो इस रूफ से फिर पाया पाया मींस क्या है पायरिया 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 प्रभावीत अंगे कौन सा है ये भी किस्ट ने पूछा जा सकता है ते को पायरिया में कौन प्रभावीत होगा मसुड्डे मसुड्डों स से खून आना सुरू हो जाता है मसुड़ों से खून आना सुरू हो जाता है मसुड़ों में और हम देखते हैं इसका जो परजीवी है वह एंट अमीबा जिजने वेलिया है क्या है एंट अमीबा जिजने वेलिस ठीक है जिजने वेलिस है तो हम देखते हैं इसका जो परजीव है वो कौन है एंट अमीबा तो हम देखते हैं इससे वहा कोन है वहा के नहीं है ठीक है तो इस तरह से किस्न पूछा याता है कि इससे प्रभावी तंग कौन से है और इसका वहा का कोन सा है यह किस्न गलते नहीं होना चाहिए जब यदि पेपर में आए तो यह सभाय завraw तो अपने आप में ही ठीक है ये परण लेना है ये किसन गलते नहीं होगा ठीक है ये था मारा कौन सा परजीवी द्वारा होने वाले रोग परजीवी द्वारा होने वाले रोग है ठीक है तो हम देखते हैं अगला अगला हमारा क्या है इस तरह से एक सो ट्रीक और बना रखी है यही पेमेंट पाया काला सोना पेमेंट पाया काला सोना पेमिन्स के पेचिस एंटमीबा हिस्टोलिका आत में मलेरिया प्लाजमोडी माद एनफलीज पलियार बीशी पाईरिया एंटमीबा जिजने वेलिस मसूडे काला काला जार लि डेक्त्रीजा को बैक्त्रीजा को बोलते państwo क्या बोलते हैं जीवानोह जीवानौ एस जिवानौ से होने वाले रोग हम देखेंगे क्या Nu देखो वहां पर हमने परजीवी में हमने देखा था बस एक वहां अलग से देखा था तो लेकिन यहां पर सेम का सेम वही देखेंगे जो आमने और तो बाकी तो आप देखो यहां पर एक 100 ट्रिक लिए करें सोट्रिक लिए ले लिए तो प्रिका क्या है अंधित का टिकम्यूं है मिन धित का टिकन्यूं है आते है से याद करना म अफनि ऐसे याद करना है ठीक है पंडिते का टिक न्यू है आ गया यहां तो मैं सोच रहा था कभी आए ना ठीक है थोड़ा सा और इसको ऐसे कर लेते हैं एक मिट थोड़ा ज्यादा ही थोड़ा सो ट्रिक उपर लिख देते हैं सो ट्रिक यहां रोग हो जाएंगे रोग यहां ध्यान करना आपने परभावित अंग और यहां देख लो बस एक आदा याद करना है और सबीके बैक्तरिया याद करना है बस एक दोगा जो में बता दूँं, आभी कोन सा याद करना है कौन से बैक्ट्रिया से होता है ठीक है तो इस तरह से हमने देखना है प्यारे बचों अब देखो, मैंने बता था आपको पंडित का टिक न्यू है, पंडित का टिक न्यू है, न्यू है. कुछ एक एक एक्ष्टा भी आएगा, एक दो एक्ष्टा भी आएगा, तो इसलिए हम थोड़ा सा इसको, कुछ एक्ष्टा होगे, एक दो एक्ष्टा होगा, तो हम यहाँ के लिख देंगे, ठीक है, अब लेकटरिया पहले नंबर पर है पंडित पै पै, मीन्स क्या होता है, देखो पै ऑन één वी कोन था होगके पैको क्लेर है प्लेगे तो प्लेग है, मुख्य रूप से आप देखो गए वह किस से होता है बेक्ट्रिया से होता है कौन सा बेक्ट्रिया होता है पास्चुरेला पेस्टीज होता है कौन सा बेक्ट्रिया होता है पास्चुरेला पेस्टीज जो बेक्ट्रिया है इसका होता है पास्चुरेला पास्चुरेला मेली प पिएप्ड़ु का चुछ सो सबीजू कोर यह सवेक जली होता है यह थे करो फेप्ड़े है फेपड़ेShot ठीक है फिर उसकेपादुनारा बात करते हैं बढ़ने कि लिए खनी आफ는데 the डिफ्थिरिया जाता है तो इसके अंदर हम देखते हैं डिप्तिरिया है जो आपने देखा हुआ जो एक कोरोना वायरेस है आपको द्यान होगा उसके कल टाइप है तो उनी में से इससे जो एक बैक्टरिया भी होता है इनमें जो कोरोनी बोला जाता है क्या बोला जाता है क्या बोला जाता है किसकी Bus Better plays pořمل और न benš थेसी ज़्याद कर लए वारध रह तो मारा थेıllड हो ले यह क्या होगा थेlav थीर्या तो आपको ठ्रिकर चाल रखना है थे प्रहुबावित अंकोर सा होगा सो स्वसंतत अंतर प्रहुत होता है हमारा स्वैसर्ण अली प्रहुत होती है करेंगे अगला मतलब है तपेदी के बोलते हैं कि इसको बोलते हैं टीवी को से रोग इसमें क्या होगा देखो आपने कई वार सुना है कि टूब रोखलोशीस से हो गया बनाउपलोशीस है यह क्या है एक बेक्टरिया है और इसका पूरा नाम तो ग्या है प्रवाई तो दोट सब्यांत फेपड़ा प्राइट से प्रवाई चेक अपने मए फ्रवाई तरल two on Pappth से फ्रसूनिय को फैबेढ़ा हो गया तो फ्रसूनिय क्वेटा हैं तो फैपड़ा है इसमें लंस है फिर उसके बाद में आप देखो अगला का है जो का तो पंडित का टिक न्यू है तो का है या तो इस से का से कैसे यहां से बढ़ा लो या इस का से बढ़ा लो तो हम देखते हैं का से मुख्य रूप से बनता है काली खांसी क्या बनता है काली खांसी और काली खांसी है वो पू तो बैक्टरिया का नाम भी क्या है न से ही मिलेगा। में दैखते हैं इसको पूरा बैक्ट्रिया का नाम है हीमो फिलस है पर चुछए तूर्फुलस है ठीक है है हिमो फिलस है है हुआ है तो काम इंज क्या हो गया काली खांशी काली खांशी में कौन परभावित होगा नौर्मल सी वात है 673 भावावित होगा मैं अभी बताया आपको पुरा को पूरा मानों का क्या होता है स्थाइब और रास्पिरेसेन सिर्फ्टम बावित होता है ठीक है पिए पार दो इसके बाद में टीटनेस टीटनेस आप किसी से पूछो गए बड़े बुज्रक से वह बताया है कहागे हिसका तो जवारा ही जूड़ गया था बिल्कुल कई जवारा जूड़ गया था तो ऐसा क्या हो था क्या हो ने से से व्यक्ति के मतलワ व्यक्ति के क्या हो जाता हैं बह। अधिक मिर्थ्यों सब लूख और इक जा तरह सा ता इसमें पैर पर चोट लगी लगातर में गृजह कर व समय दिकूर और दीरे दीरे दिरे वत चोट है है कि रॉइ legitimately वह प्रभावी तो होती रही और टेटनस बन गया तो जब उसको उठाकर लेकर गए हम तो उसमें उसका मूँ पूरा क्लोक हो रखा था मतलब पूरा जबाड़ा जुड़ गया था डोक्टरों ने वही बात है बोली कागी बस पांच मिन्ट लेट हो जाते बोलते नहीं दोक् नर्वस सिस्टम हो पुरभावित होता है और इससे दो बैकरिया के नाम क्या हुआ क्लोस्ट्रीडियम टिटिण फिट्ने क्या है टिटन्य तो इसका क्या नाम है क्लोस्ट्रीडियम को टिट्ने तिटेनी भी बोल देते हैं टेटनी भी बोल देते हैं ठीक है एक यह बात है टीटनेस कौन सा है टीटनेस परभावितंग कौन सा है मैंने बताया आपको तंत्रीका तंत्र तंत्रीका तंत्र मिन्स क्या है नर्वस सिस्टम नर्वस सिस्टम है ठीक है फिर उसके बाद में क्या है यहां एक तो कालिखासी आज की यहां बनेगा कोड कौन सा है कोड कोड में आपने देखा हुआ कई बार यह कहा है कोड में भी उसने इलाज कर दिया मतलब कोड में भी व डिन रात लगा देखो कोड में क्या होता है किया हमारी सारी का तंतर आ प्रभावित होगा और तंतर के रोग हो जाता है वाज़तिं आना ध्क हुरू challenges के बहुत ही बहंकर और तो इसमें आपने देखा है आपनी देखा कि the क्या बोलते हैं, जो हम क्या बोलते हैं, लिप्रेशी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, लिप्रेशी, तो नाम भी इसका ऐसे मिलेगा, बैक्टरिया का लिप्री, क्या बहुत हैं, लिप्री, तो लिप्री बैक्टरिया से यह होता है, किसे होता ह कि handship लेपरी लेपरी future अभधियोस निंट्वी से निमोनिया क ai तब चीघकता वराद में असानी से वर्तमान नीमोनिय का संधे ने वर न पहले समयकाल में वरना सारे बच्चों की निमोनिया के अंदर डेठ भी हो जाते थी लेकिन मुर्तमान में निमोनिया का अभी है वो टिका लगा जाता हुब उस खाइक है नीमोनिया से बचने के लिए लेकिन आपने देखा हुआ कई बारे जन्मधात शिस्चु है उस समय पर निमोनिया होने के चान सेह बहुत ही ज्याद हो जाते इसका बैक्ट्रिया कभी पूछा आता है ने कभी पूछा गया नहीं है लेकिन आप फिर भी याद कर सकते हो अभी तगर वैसे पूछा गया नहीं है लेकिन आपको यह याद नहीं निमोनिया इही ही तो निमोनी होगा बैक्ट्रिया के नाम क्या है निमोनी टेक्ट है उसके बाद में हम देखते हैं है हेजजा है दस्त लग गए है तो हेजजा में आप देखोगे आंत प्रभावित होगी कौन प्रभावित होगी और यह तो बहुत इसका बैक्टरिया तो बहुत ही पुछा आता है विब्रियो को लेरी है बैक्टरिया नाम क्या को लेरा बोलते हैं इसको इंगलीस में क्या बोल तो यहां पर यहां रखोगे जो हीज़ा है उसको क्या बोलते को लेणा बोलते हैं क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं कि अ प्रियूटीस इस एक बात ठीक है तपेडिर टीबी डिफ्थिरिया डिफ्थिरिया बोलते हैं पेचिस है पेचिस में हम नॉर्मली आप देखोगे तो इसमें व्यक्ति में क्या है बहुत ही ज्यादा आंत में के अंदर प्रभावित होता है और जो पेचिस रोग है में ली आप देखोगे पेचिस जो एक मिन्ट एक मिन्ट फेट प्रभावित होंगे तो पेचिस नहीं होगा सोरी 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 यहां प्लेग होगा प्लेग में होते हैं पेचिस में तो पेचिस नहीं होगा प्लेग होगा प्लेग होगा सोरी सोरी प्लेग है थोड़ा प्रभावित होती है ठीक है तो यहां पर प्लेग होगा ठीक कर लेना प्लेग को प्लेग बोलते हैं तो आप देखो अभी हमने जो किया मोशोप हमारे बैक्टरिया से होने वाले रोग जो पेपर में आते हैं वह सारे हमारे कंपलीट होगे देखो अब आप देखोगे मोशली कई बार ये पूछ लिया आता है कि टाइफाइट है जो टाइफाइड बहुत ही बेंकर रोग है और इसे टाइफाइड से कई वेक्तियों में जैसे को कई बार ये बोल देते हैं कि मोती जारा मोती जारा यही टाइफाइड है बुखार ही टाइफाइड होता है और टाइफाइड में कई बार यह क्यूशन आता है तो टाइफाइड में सरीर का कौन सा अंग परभाईद होता है यह क्यूशन पूछा आता है और कई बच्चों के confusion रहता है तो इंटरनली जो सिस्टम होता है मानों का वह बिगड़ जाता है और इसकी वज़े से आप देखो बोजन है वह स्वाधिश्ट नहीं लगता और इसके अंदर मोती जारा के अंदर अपने नॉर्मली क्या बोलते हैं कि मोती जारा के अंदर भार ने निकलना होता है इस से और इसका सिंपल हिलाज है कोई ऐसा बड़ी बेंकर निया लेकिन कई बार जारा फूक इसका जारा भी लगवा लेते हैं कई लोग का जारा लगा ले और उससे क्या है टाइफाइड ही फिर टीबी का कारण बनती है तो इसलिए इस रोग के अंदर ध्यान देना होता है औ अब तर लेंगे संचारीस के तेंट वर उता नोचारइस होता है और जो दो रोग है गोनओरिया और शिफ्लीज हो चीप अपड़ीड और सिप्लिज है गौनोरिया वह सीफिलीस यह दोनों के दोनों रोग यह बैक्टरिया से होने वाल रोग थो आप गौनोरिया के अंदर हम देखते हैं गौनोरिया में मुत्तर मारग में क्या होजाइगी सूजन आ जाती है मुत्तरमारग में सूजन आ जाती है ठीक है मुत्तरमारग में क्या हो जाई सूजन इसके अंदर जो सिफलीस रोग है यह भी एक बहंकर रोग है यह भी लेंगी संचारित लेंगी संचारित का मतलब है एस रुक्षित लेंगी संब्द मिलाने से एस रुक्षित लेंगी संब् पूरे के पूरे हमारे जीवानों से होने वाले रोग हो गए है उसके बाद में इसका थोड़ा अशा एक और बना रखा है देखो बैक्टरिया द्वारा होने वाले बिमारी सी एन साब को एल पीजी से डी एस्टी थरी नामक बिमारी हो गई कुकर खासी होने वाली है शीशे कोलेरा एंसी नीमोनिया एलसी लिप्रोसी कोड जिसको मैंने बोला था पीपलेग गनो फिजी ग फिरबात करेंगे विसisel द्वारा होने वाली भी मर्वी क्या है विशान द्वारा होने वाले बिमारी ठीके विशान द्वारा होने वाली विमारी ठीक है सारा मारा है है ठीक है यह लिख दो आप है जिसने नहीं लिखा लेक को ठीक कर लेना मैंने 25 लिख दिया था अबिवची Suzanne से तो मारा कि 10 लगते हैं और हमने किस्य están कि पर जीवी द्वारा होने वाले रोग मैं पड़ा सläब्ध्र ऑगे चलो chemсте ओ विषानेवे वाले रओग कौन सा है विशानों द्वारा होने वाले साथ साथ में हो जाता है तो बड़िया रहता है विशाणों द्वारा होने वाले रोग वायरस द्वारा होने वाले रोगों में हम देखते हैं तो मुख्य रूप से हम देखेंगे जो वायरस द्वारा रोग होते हैं उसके अंदर भी ऐसा ही देखना है कि वह किस वायरस से होत तो यह हमारे mostokayian paper के अंदर पूछे आते हैं आप देखोगे इसको आपने याद करना है रेखा हमें hit करके रेखा, रेखा, हमें हिट करके, करके का छोड़ दो, करके हिट करके, पीछे, पीछे, छोड़ गई, पीछे, छोड़ गई, ठीक है, देखें एक बार, स्पेस तो पिर आगे है, पीछे, छोड़ गई, कि छोड़ कि अड़े ठीक है गई अगई ठीक है ऐसे गर लेते हैं तो यहां एक टेबल सी बना लेते हैं कि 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 अच्वाइब कि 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 क इसमें हम देखेंगे कि प्रभावित अंग कौन से है और किस विशाणों से होता है रे मिंज क्या है रे मिंज क्या है रे मिंज क्या है रे मिंज है बहुत ही बैंकर है और इसकी वज़े से तंतरी का तंतर प्रभावित होता है कौन प्रभावित होता है तंतरी का तंतर प्रभ कर तेखो है मुख्य रूप से देखने को मिलता है संपून शरीर को प्रभावित करता है और मौःवीर 210, 12 मिन्स का खसरा और किसे संपुर्ण सरीर को प्रवाइद कर आपने दगवाद चिटके चिटके हो जाते हैं पूरे सरीर के अंदर है पूरे सरीर के अंदर चिटके हो जाएंगे और यह किसे होता है मौरबिली वाइरस से ठीक है यह बात आपको ध्यान रखनी है फिर आप देख यहां पर यहां पर हर्पीस कर लेते हैं हर्पीस है हर्पीस इससे क्या हुए तुल्gen हूप प्रभाविद बहुत ही बहुत ऑनकर है तुल्चा आ फ maternal हुआ धायरस हहे इक यह होता है हुँषी की वज़ए करता है और कई व्यक्ति है कई व्यक्ति इससे तंग आकर कई बारे ऐसा भी रहता है कि मस्तिक्स के में इतना तनाव आ जाता है व्यक्ति है आत्तमत्य भी कर लेता है लेकिन हम देखें इसका इलाज है इसका इलाज है और इसमें कुछ ऐसा ऐसा होता नहीं है कि कोई कईयों को अदर सबी को पता है कि प्रभावित होता है कि अब अभी आप देखोगे रही को जिसी की वज़े से होता है ठीक है कोई वो नहीं कोई ऐसा कोई विशान हो जिसकी वज़े से होता है ठीक है टी मिन्स क्या है ट्रेकोमा ट्रेकोमा में कौन प्रभावित होगा ट्रेकोमा में आख प्रभावित होती है ट्रेकोमा तो बहुत इंपोर्डन है कई पेपरों में आचको है इससे हमारे क्या है आख पर प् पी मिन्स क्या है पोलियो है पी मिन्स क्या है पोलियो पोलियो भी एक बेंकर है पोलियो और इसमें क्या होता है नाड़ी संस्तान और हमारा तंत्री का तंत्र में नाड़ी संस्तान ठीक है पैनल पैनल प्रभावित होगा नाड़ी संस्तान प्रभावित होगा और जब पिर पूरें यहीं बोला जाया है कि नारी संस्ताइन प्रभावित होते हैं चल्नालो grewissements प्रभावित होते हो है और वाइरन का नाम भी मैं फिर एसे क्या है है इसे क्या है dragons है यह से क्या है एड्स में सभी को ग्यात है एड्स के अंदर तो एड्स में क्या प्रभावित होगा हमारा WBC प्रभावित होगी मतलब हमारा कह सकते है कि जो प्रतिरक्षा तंतर है मानों का वह प्रभावित होता है प्रतिरक्षा तंतर एंटी बोडी सिस्टम प्रतिरक्षा तंतर और प्रतिरक्षा तंतर प्रभावित होगा और किसे होता है HIV से होता है HIV क्या हूं मन हूं मन एमीनोडेफिशेंसी वाइरस हूं मन एक पहुत बहुत ही बैंकर संप्रुनश्रीर प्रभावित होता है संप्रुनश्रीर और एक वायरेस वेरियोला वायरस की वजह से होता है ठेचक है ठेचक है एसमें कौन सरीर अर्व कस्य होता है व्योड धॉलए ला वरियॉद्ट को उलिटे कीच पर ऊसने में बात करेंगे 6 मिन यह छोटी माता था च्छोटी माता चोटी माता तो हम देखते हैं चोटी माता में इसमें भी क्या होता है संपूर्ण सरीर प्रभावित होता है संपूर्ण सरीर प्रभावित होगा और इससे किसे होता है वेरी वेरी शेला वाइरस किसे वेरी शेला वाइरस ठीक है कि और तो आप देखो यह हमारा वेरीशेला वाइरस है और वेरीवी ऐसी यह धीक्त झाब तो कई देना कई बच्छों के किनिफूजन आ जाते हैं यहांपर फिक है और यहां देंट के और छोटी माता है या इसको मालनेना यथ का यह देंगू क्या प्रभाई तो गए देखो कि आँक है बाहर निकलने को जाती है और और जोड़ेंगू में और देंगू में बाफ देखोगे देंगू में क्या हो रहता है हड्य है टूटना सुरू हो जाते हैं, हड्य है विल्कु अक्रन आ जाए हड्यों में और संपुल सरीर प्रभाइत होगा जो हड्यों में, जो हड्य है आंख है जो जोड है हड्यों का एक मिलarias तोड़्ा ये लेना था आंख आंख जोड ठीक है जोड डेंगू है ये ठीक है आख जोड हडियोम का और संपुन सरीर प्रभावित होगा और किसे होता है किसे इसे कोन से वाइरस से होता है ये भी आपको ध्यान रखना है ये कई बार पेपरो में आचका है अर्बो वाइरस से किसे होता है अर्बो वाइरस से और वो वाइरस फिर उसके बाद में गलसोथ गलसोथ है गलसोथ है यह भी किस से क्या होता है गलसोथ में परपरवापड़ता है किस परपरवापड़ता है परपरपरवापड़ता है परपरपरवापड़ता है एन्फल्यू एजा एन्फल्यू एजा के बारे में पुछा जाता है इससे कहा प्रभाव पड़ेगा इससे भी पूरे सरी पर प्रभाव पड़ता है पूरे सरी पर पूर्ण सरी पर प्रभाव पड़ेगा संपूर्ण सरी पर और किस से होता है मिक्सो वाइरस से होता है किसे होता है मिक्सो वाइरस से होता है किसे होता है मिक्सो वाइरस से होता है मिक्सो वाइरस ठीक है ये बात आपको ध्यान रखनी है किसे होता है मिक्सो वाइरस से है ठीक है तो इस रूप से आप देखोगे यह थे हमारे विशानु द्वारा होने वाले रोग कौन है विशानु द्वारा होने वाले रोग फिर उसके बाद में आप देखोगे यह वारा सोट्री बतादीस की सभी की ठीक है रेखा में हिट करके पीछे छोड़ गई और यह किसका आगया है हमारा सौशन तंदर से पानी में पानी में कूद बेटी ठीक है पानी में कूद बेटी ठीक है देखो आपने देखा था देखो पलेग है हमारा निमोनिया है कुकर खांशी है और यहाँ पर थोड़ा आप देखो दमा है दमा है हमारा किसे कवक्ष होता है लेकिन आप देखोगे, पानी में कुद, पलेग है, नीमोनिया है, कुकर खांसी है, तो देखो, कुकर खांसी के बारे में आपने द्यान किया था, कुकर खांसी के बारे में, काली खांसी जो देखी थी, वो काली खांसी है, वो क्या है, किसे होती है, काली खांसी है, कुकर खा बैक्ट्रिया से होती है और यहां देखोगे अगर्पले निमोनिय में आप ने देखा था ऐपना यहुं प्लिय्य होता है यह अब दमा है यह पहपुंदि द्वारा होता है सरसनि सोत है और डिफ्थिरिया दिफ्थिरिया के बारे में मैंने बता być किसे अधा हूत है हमारा से होता है आप देखोगे कुकर खासी, पलेग, नीमोनिया, पलेग, नीमोनिया, नीमोनिया and और यहां दमाग चोड़ दो और एक डिप्तिरिया and डिप्तिरिया ये सारे के सारे मारे किसे हो रहे है बैक्ट्रिया से किसे हो रहे है बैक्ट्रिया से बैक्ट्रिया से लेकिन ये कौन से रोग है सौसंत अंतर को प्रभावित करने वाले को प्रभावित करने वाले अ-गर, हमारे सौसन तंदर को प्रभायवित करने वाले थे फिर उसके बात में आप देखोगे यहां पर जो दमा, दमा है ओ, दमा को हम क्या बोलते हैं, और व्यक्तिव में असानी से ठीक नहीं होता है बा Goo या स्थमा रोग है जैसे आपने दिखा हुआ बैघनलोग के अंदर एक व्यक्ति है मचली ही खिलाता है कुछ डालके मचली के मुव में कुंछ डालके दवाइद आलके मचली खिला देगा और काजी वह अंदर कवकर फबंदि को ठीक कर देता है लेकिन हैं कई रोग कैयो इसलिए पता निचल पाता इस्जी वज़े से दमा को हम किसमे भी पढते हैं कवक्त फंजाई से भी पढते है क्योंकि क्योंकि होता है और अलर्जी का ही एक टाइप है ठिक है हम देखते हैं जो ब्रोकाइंटी से शुषनी सोध इसमें सोषन में सूझन आ जाती है सूजन और यह सारी क्या कौन से रोग है सवसंतंतर से संबंदित है रोग है जो हमारे अलग अलग रूप से हमारे सवसंतंतर को प्रभावी ते करते हैं ठीक है आज के लिए था वारा इतना ही पैर बच्चो फिर उसके बाद में हम अगली क्लास के अंदर पढ़ेंगे ठीक है अगली क्लास के अंदर हम आगे के रोग है वो देखेंगे कोई रोग ऐसा तो नहीं बच गया जो एकजाम के दिश्टी कौन से सही हो और वो भी हम डिस्स कर लेंगे ठीक है आज के लिए हमारा इतना ही जैहिंद वंदे मात